मैं मनु स्मृति आज फिर अपने हिर्दई की वेदना बाटने के लिए आई हूँ कहते हैं न कि मलाई कीचड में पढ़कर मल बन जाती है कुछ ऐसा ही हाल मेरे द्वारा दी गई वर्न व्यवस्था का सभी को अपनी योग्यता, ख्रमता वर रुची के अनुसार कर्म करने की स्वतंत्रता देने वाली व्यवस्था का मैंने अनुमोदन किया था वह व्यवस्था समाज का उतक्रिष्ट सुध्रिड आधार सिध्ध होती यदि मिथ्या गाथाओं को भुला कर मेरी व्यवस्था को स्विकार किया गया होता यह भ्राम फैलाया गया कि ब्रह्मन को मुख से उत्पन हुआ शूद्र पैरू से इसलिए ब्रह्मन को ही समाज में प्रमुक्ता देने का समर्खन किया गया है मनुसमीती ब्रह्मनों को ही उचा माना गया ऐसा भामक प्रचार किया गया कि शूद्र को सबसे निक्रिष्ट माना गया है उनको ब्रह्मनों के समान अधिकार नहीं दिये गए पहली बात इस व्यवस्था में किसी को भी छोटा या बड़ा माना ही नहीं गया शुद्र व्यक्ति वह होता है जो किसी भी कुल में उत्पन होने के बाद अपनी अशिक्षा के कारण किसी उन्नत वर्ण की स्थिती को नहीं प्राप्त कर पाया अशिक्षा से उसकी निम्न जीवन स्थिती रह जाती है जो केवल सेवा आदी कार्य ही कर सकता है उसे सेवा का कार्यभार दिया गया सब कुलों में रहकर सब की सेवा करने वाला अपवित्र और अस्प्रिश्य कैसे कहा जा सकता है किसी व्यक्टी की सज्जनता देखकर प्रायह लोक व्यवहार में कह दिया जाता है कि अमुक व्यक्टी तो गव है क्या इसका यहा अभिप्राए है कि उस व्यक्टी की आकरीटी गव जैसी है या उसके सींग पूछ इत्यादी है इसका अभिप्राय यही होता है न कि वह व्यक्ति सरल स्वभाव का है उसे गव कहना उसके स्वभाव की सरलता को दर्शाता है बात को लक्षना शक्ति से भी तो समझा जाता है इसी प्रकार यदि ब्रह्मन को समाज का मुख कहा गया तो इसका यह अभी प्राय तो बिल्कुल नहीं है कि जिस प्रकार शरीर में मुख उपर होता है तो ब्रह्मन को भी सबसे उपर मान लिया गया उसे मुख कहने का प्रयोजन तो केबल इतना है कि विद्या सत्य भाशन आदी उत्तम गुणों और श्रेष्ठ कर्म से व्यक्ति ब्रह्मन वर्न का माना जाता है अध्ययन अध्यापन जैसे मुख्य कार्य और गुणी होने के कारण उसे उत्तम कहा गया तुमने ब्रह्मन के साथ पक्षपात करने का आरोप मुझ पर मड़ दिया आधुनिक यूग की स्थिती के साथ तुलना की जाए तो बताओ किसी कम योग्यता रखने वाले व्यक्ति को किसी संस्थान का निम्न सेवत म्यूक्त किया जाता है या उसे संस्थान का निदेशक बना दिया जाता है प्रमुख बना दिया जाता है पक्षपात का कुच्छित प्रचार करने से पहले तनिक मेरे द्वारा दी गई दंड व्यवस्था का भी अनुशीलन तो कर लिया होता मैंने दंड व्यवस्था का विधान करते हुए कहा अश्टा पाध्यन तू शुद्रस्य स्टेये भवती किल विशम शोडशईव तू वैश्यस्य द्वात्रिंशत प्षत्रियस्य चप अर्थार चोरियादी अपराध में शुद्र को साधारन जन के एक पैसे की तुलना में आठ गुना दंड दिया जाता है तो उसी अपराध में वैश्य को 16 गुना और क्षत्रिय को 32 गुना दंड दिया जाए उसी अपराध में ब्रह्मन को 64 गुना या 100 गुना दंड दिया जाए या 64 गुना का भी 2 गुना दंड दिया जाए ब्रह्मन अस्य चतुखुश्ष्टि है पूरणम वापी शतम भवेग विगुनावा चतुखुश्ष्टि तदोश गुन विध्धी सहाँ अगर गुनो वश्रेष्ट कर्मों के कारण ब्रह्मन को समाज में सरवोच प्रतिष्ठा दी है तो उसे अपराध में अन्यवर्णों की अपेक्षा दंड भी अधिक ही दिया गया है